नमस्कार, मीडिया बोल के नए अंक में आपका स्वागत है। आज हम एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जो देश के राजनीति में महत्वपूर्ण विषय बन गया है। मीडिया में भी काफ़ी उसको कवर किया जा रहा है। महत्वपूर्ण विषय नहीं बनना चाहिए था क्योंकि ये सर्वोच्च न्यायालय का फैसला था कि Kerala का एक मशहूर मंदिर सबरीमाला, उसमें महिलाओं को भी पुरुषों की तरह प्रवेश की इजाज़त मिलनी चाहिए। और इस फैसले को सुनाया जब गया तो देश की जितनी सियासी पार्टियां हैं, जितनी राजनीतिक पार्टियां हैं, सबने उसका खैर मकदम किया, सबने उसको welcome किया कि अच्छा फैसला है। जेंडर इक्वलिटी के हिसाब से, महिलाओं को पुरुषों के बराबरी का अधिकार के हिसाब से हर मंदिर में भगवान या देवी के यहाँ हर पुरुष और नारी को जाने की इजाज़त है, तो सबरीमाला में भी होनी चाहिए। लेकिन कुछ ही दिनों के बाद इसको लेकर महाविवाद पैदा हो गया है और जिन राजनीतिक दलों ने इसका खैर मकदम किया था, स्वागत किया था, अब वो भी इसके विरोध में जुट आई हैं। बहुत आश्चर्यजनक घटनाक्रम है और मीडिया में इसको काफ़ी महत्व के साथ छापा जा रहा है, प्रसारित किया जा रहा है। समाज में उथल-पुथल का माहौल है। Kerala जो देश का एक ऐसा सभ्य, सुसंस्कृत, शिक्षा स्वास्थ्य के मामले में बेहतरीन प्रदेश, जिसका आप सोशल इंडिकेटर अगर देखिए मानव मानव विकास सूचकांक में तो सर्वोच्च है, और ऐसे प्रदेश में एक ऐसे मुद्दे को लेकर झगड़ा पैदा हो गया है जो वाकई दुर्भाग्यजनक है। बहुत पहले, वर्षों पहले अठारह सौ बानवे के आसपास स्वामी विवेकानंद ने Kerala के दौरे में कहा था, उस वक्त जो Kerala में जात पात था, जिस तरह की वहां पर विभाजन था, जिस तरह की अराजकता थी, उसे देखकर कहा था कि ये प्रदेश एक पागलखाने जैसा है, ये रीजन एक पागलखाने जैसा है, ल्यूनेटिक एसाइलम की संज्ञा दी। लेकिन वही प्रदेश श्री नारायण गुरु, अयंकली और तमाम इस तरह के महान समाज सुधारकों बाद के दिनों में वहाँ के वामपंथी जो राजनीतिक आंदोलन है, जिन्होंने शिक्षा पर, भूमि सुधार पर और स्वास्थ्य सेवाओं पर ध्यान दिया, उसके बदौलत भारत के सर्वोत्तम राज्यों में शुमार हो गया। लेकिन आज वो प्रदेश एक अजीब बियाबान में लगता है, एक अंधेरी सुरंग में जैसे मानो ढकेला जा रहा हो। हम इसी विषय पर बात करेंगे। हमारे साथ बातचीत करने के लिए तीन खास मेहमान हैं। हमारे साथ जीगीश हैं। जीगीश हिंदू बिजनेस लाइन के डिप्टी एडिटर हैं और Kerala की राजनीति को, पूरे दक्षिण भारत की राजनीति को बहुत अच्छी तरह जानते हैं। हमारे साथ कविता कृष्णन हैं। कविता कृष्णन अखिल भारतीय जो महिलाओं का एक प्रगतिशील आंदोलन है एपवा, उसकी ये राष्ट्रीय सचिव हैं। हमारे साथ हैं भक्ति पसरीचा सेठी, जो एक वकील हैं और वकील के नाते इन्होंने पिटीशन दायर किया था बहुत पहले Suprem Court में कि महिलाओं को उस मंदिर में, सबरीमाला में जाने की इजाज़त मिलनी चाहिए। तो आप तीनों का स्वागत है और शुरुआत हम करते हैं जीगीश आपसे। हम ये समझना चाहते हैं कि आखिर सबरीमाला जिसके बारे में मीडिया में भी बहुत सारे तथ्य गलत पेश किए गए। जैसे बार बार पॉलिटिकल लीडर्स कह रहे हैं, मैंने देखा कि संघ से जुड़ी बड़ी हस्तियां भी कह रही हैं कि Suprem Court ने सदियों पुरानी या वर्षों पुरानी उस परंपरा को नहीं ध्यान दिया, हिंदू परंपरा को, जिसमें महिलाओं को वहां जाने की इजाज़त नहीं थी। लेकिन तथ्यों की जब मैंने जांच पड़ताल की तो मैंने पाया कि वहां तो 1972 तक महिलाएं जाती थीं, लेकिन मीडिया में ये बातें बिल्कुल रिपोर्ट नहीं हुई हैं कि रिसर्च जैसे लगता है कि मीडिया ने खासकर नॉर्थ में बिल्कुल नहीं किया उस उस मंदिर के बारे में। तो मैं ये समझना चाहता हूँ कि आखिर Kerala जैसे प्रगतिशील राज्य में इतना बड़ा विवाद महिलाओं की उपस्थिति को लेकर, उनके दाखिले को लेकर मंदिर में क्यों मचा हुआ है और मीडिया का क्या अप्रोच है वहाँ?
नहीं, एक इसके पीछे एक स्ट्रैटेजी है, वो स्ट्रैटेजी तक हम आएंगे, मगर उससे पहले ये कि आपने जो बोला था कि बहत्तर तक, बहत्तर के बाद भी जो जो पहला पिटीशन था नाइनटी लेटर एटीज़ पे, जो वन एस महेंद्रन ने फाइल किया था Kerala हाई कोर्ट पे, उसके आधारित 1991 अप्रैल में एक वर्डिक्ट आया था। उसमें ये कहा था कि पूरा एंट्री बैन कर लीजिए महिला का। पूरा एंट्री मीन्स जो young women between या टेन टू फिफ्टीन जो आ रहे थे उसका पूरा एंट्री बैन कीजिए।
Women ten to fifty,
तो एस महेंद्रन का कंप्लेन में ये था कि एक सर्टन Women के लिए कि वीआईपी ट्रीटमेंट मिलता है, तो इसीलिए वो लोग उधर जाते हैं और पूजा करते हैं, तो they are getting a VIP treatment. That was the base of his complaint. तो कोर्ट ने वो एक्सेप्ट किया। कोर्ट कोर्ट ने एक ऐसा वर्डिक्ट किया कि दिया कि सी सबका बैन होना चाहिए बिटवीन टेन टू फिफ्टी। तो उसका लेटर Suprem Court में 2006 में यंग लॉयर्स एसोसिएशन ने चैलेंज किया था। तो ये एविडेंसेस बहुत ज़्यादा है, फिल्म का शूटिंग उधर था, उसका रिसीप्ट है, देवस्वम बोर्ड, देवस्वम बोर्ड जो मैनेजमेंट अथॉरिटी है उन्होंने दिया है। बहुत सारे जो फर्स्ट I mean ceremony बोलते हैं, जो फर्स्ट मील, एक बच्चे का फर्स्ट मील, बहुत सारे थर्टी, नाइनटीन थर्टी से लेकर नाइनटीन नाइन्टी तक बहुत सारे ऐसा सेरेमनी उधर दिया है जो आ, आ, अपने माँ के गोद पे। तो जैसे आप हमारा पुराना प्रिंसिपल सेक्रेटरी है टी के नायर, उसने खुद कहा कि उनका अपना ये जो फर्स्ट मील का सेरेमनी अपने माँ के गोद पे बिठा के उनको दिया था नाइनटीन थर्टीज़ और फोर्टीज़ पे। तो वो वो एक हिस्ट्री था कि एक, एक वो सेरेमनी ऐसा भी था कि फर्स्ट मील अपने माँ के साथ सबरीमाला पे दे दिया जाए, ये एक कस्टम है।
तो फिर आखिर राजनीतिक जो दल हैं या बहुत सारे ऐसे भी <clears throat> संगठन हैं जो राजनीतिक दल तो अपने को नहीं कहते, जैसे RSS, मैंने उनके बहुत सारे नेताओं के बयान देखे जो कह रहे हैं कि सदियों पुरानी हिंदू परंपरा।
हाँ हाँ।
आखिर ये जो चीज़ें कही जा रही है खासकर नॉर्थ इंडिया के प्रेस में या जिसको नेशनल प्रेस लोग कहते हैं, मैं ये समझना चाहता हूँ अपने दर्शकों के लिए कि क्या साउथ के प्रेस में, क्या मलयालम के अखबार अखबारों में क्या ये बातें रिपोर्ट हो रही हैं जो आप हमारे दर्शकों को भी बता रहे हैं?
All facts are being reported in Malayalam press.
जैसे कि ये अभी जो संघ के पास और संघ के जो फ्रिंज एलिमेंट्स के पास एक ही ये they are depending on one book by a British person who had visited Sabarimala in the late nineteen century. So he wrote that कि उधर he couldn't, there were some 10,000 people at that time, but he couldn't meet any young women uh, between 10 to 50.
Okay.
Most of them are, so based on that they are building this, ये जो uh, एक एक गलत ये हो रहा है, तो इट इज़ बेसिकली एक पॉलिटिकल ये भी है। तो we can come to that. I think see RSS, आप अगर आप देखेंगे तो ये जो RSS जब जब यंग लॉयर्स एसोसिएशन ने जब पिटीशन दिया था, RSS के प्रमुख वक्ता उसको सपोर्ट किया था, और जब डिस्कशंस भी आए थे जैसे कि पी परमेश्वरन, पी परमेश्वरन Kerala का RSS, Kerala का RSS का एक वरिष्ठ नेता है।
मैं उस पर आऊँगा जीगीश, अभी मैं हम हम पहले भक्ति से बात करते हैं।
हाँ
भक्ति, आप पिटिशनर रही हैं, आई थिंक 2006 के आसपास जो पिटिशन दाखिल हुआ था।
जी। 2006, जुलाई 2006।
जी, मैं ये समझ जी मैं ये समझना चाहता हूँ कि आप लोगों ने पिटिशन दिया और ये एक ऐसा इशू था जो उस वक्त खासकर नेशनल लेवल पर या नॉर्थ इंडिया में उतना मुद्दा किसी के लिए नहीं था, लेकिन ये मुद्दा बन गया। ठीक है जी। अब हम ये आपसे समझना चाहते हैं कि जो लोग ये कह रहे हैं कि नहीं इसका हिंदू परंपरा का निषेध है या हिंदू परंपरा के खिलाफ चला गया है Suprem Court, Suprem Court के जजेस के बारे में जिन्होंने इस तरह के फैसले दिए, वहाँ के नेता जो हैं खासकर भारतीय जनता पार्टी के जो चुनाव भी लड़ चुके हैं, वहाँ के मलयालम फिल्मों के एक्टर भी रहे हैं, मिस्टर कोल्लम तुलसी, उन्होंने जिस तरह का बयान दिया कि महिलाएं अगर वहाँ जाएंगी तो उनको चीर दिया जाएगा, उसका एक धड़ा Suprem Court के उन्होंने शब्द जो कोट किया, मैं उसको कोट करते हुए बहुत ही शर्मिंदा महसूस कर रहा हूँ, मैं कोट नहीं कर सकता।
हम्म।
उन्होंने जजों के बारे में कहा, फिर कहा दूसरा धड़ा जो है वो पिनरई विजयन के चैम्बर में भेजा जाएगा। तो इस तरह की बातें जो लोग कर रहे हैं, आपको क्या लगता है एक पिटिशनर के तौर पे कि क्या सर्वोच्च न्यायालय की धज्जियां उड़ाते हुए दल जो देश की सत्ता का संचालन कर रहे हैं, जो इतनी महत्वपूर्ण शक्ति हैं, तो आखिर क्या वजह है? क्योंकि महिलाओं के वो पक्षधर अपने को मानते रहे हैं, तीन तलाक का इशू हो या दूसरे इश्यूज हो, तो आखिर क्या हो गया इसको लेकर?
जी, वही मतलब ये एक बड़ी, क्या कहूँ, बड़े आश्चर्य की बात है ये हमारे लिए भी, क्योंकि 2006 में जब हमने ये पिटीशन फाइल करी तो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का, इनफैक्ट अब बड़ा हम मीडिया में देखते हैं, लोग ट्रॉल करते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, कोई कहता है BJP ने फाइल कराया, कोई कहता है लेफ्ट ने फाइल कराया, कोई कुछ, मतलब कुछ कुछ अलग अलग तरीके के लोग एलिगेशंस लगाते हैं। बट ऐसा कुछ नहीं है। जब 2006 में फाइल किया, We were all young ladies there in Supreme Court और एक इंसिडेंट हमारे सामने आया कि साउथ इंडियन एक्ट्रेस जयमाला जी वो Sabarimala temple में गई, वो 1987 में गई थी, 2006 में she confessed कि मैं 20 साल पहले गई थी लॉर्ड Ayyappa के दर्शन करने और मैंने वहाँ उनके पाँव छुए। तो उसके बाद वहाँ प्योरिफिकेशन सेरेमनी हुई, बहुत हल्ला हुआ, बड़ा शोर मचा और मीडिया में आया, बरखा दत्त जी का आर्टिकल था और कुछ आर्टिकल्स थे, न्यूज़पेपर्स में भी थे और मीडिया में भी ये बातें। तो क्यों हमने ये पिटीशन फाइल किया? सिर्फ एक चीज़ प्योरिफिकेशन को लेकर के।
हाँ, मैं वही जानना चाहता
It was something, this purification thing which infuriated all of us. तो एक प्योरिफिकेशन से मुझे लगा यार क्या एक महिला जाएगी किसी मंदिर में तो उसके बाद आप प्योरिफिकेशन करोगे उस मंदिर का? कभी किसी ने सुना है कि कोई आदमी गया हो किसी मंदिर में और वहाँ का प्योरिफिकेशन हो रहा हो?
नहीं, दलितों के साथ हुआ है। दलितों ने जिस मूर्ति को छू दिया उसको लोगों ने दूध से नहलाया नॉर्थ इंडिया में।
जी नहीं, तो अगर अगर ऐसा होता, अगर अगर किसी महिला की जगह कोई पुरुष भी जाता वहाँ पे और प्योरिफिकेशन होता, ऐसा कुछ हमारे सामने आता और हमें लगता, हम तो भी पिटीशन फाइल करते। It was about this undignified act which they did. Purification, कोई इंसान जा रहा है, क्यों ह्यूमन बीइंग मंदिर में जा रहा है, आप उसका प्योरिफिकेशन कर रहे हो, किस लिए प्योरिफिकेशन कर रहे हो, मतलब वो कोई अनटचेबल है। तो जी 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 सिर्फ अच्छा मैं बता रही हूँ, मैं यही क्लैरिफाई कर रही हूँ कि एक यही रीज़न था प्योरिफिकेशन, उससे एक ये डुअलिज्म है, ये एक सुपरस्टिशन है।
भक्ति, ये क्या क्या वजह है? मैं हम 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 समझना चाहते हैं एक कानून का पक्ष।
हिंदू रिलीजन में तो कहाँ हम महिलाओं की पूजा करते हैं, शुरू से चला आ रहा है।
मैं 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 समझना यही चाहता हूँ कानूनी कानून का पक्ष कि जैसे मान लीजिए अभी वर्डिक्ट के बाद ये सब वहाँ कुछ हो रहा है, आपको क्या लगता है एक पिटिशनर के तौर पे क्या Suprem Court को इस बीच में स्वतः एक संज्ञान लेना चाहिए था, इंटरवीन करना चाहिए था कि ये जो महिलाओं को वहाँ रोका जा रहा है वो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के वर्डिक्ट के खिलाफ है?
जी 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 देखिए, Suprem Court का जजमेंट अभी 28 सितंबर को आया है, उसके बाद अभी छुट्टियां चल रही हैं Suprem Court की। अभी मंडे को Suprem Court ओपन होगी। रिव्यू पिटीशन फाइल करे अभी ज़्यादा नहीं हुए। और जब हमने भी अपनी ये स्पेशल रिट पिटीशन फाइल करी थी Suprem Court में, तो रिट पिटीशन फाइल करने के बाद भी 12 साल लग गए Suprem Court को एक निष्कर्ष पर पहुंचने में। 12 साल लगे, उन्होंने तो अभी रिव्यू पिटीशन डाली है, 12 साल लगे। और Suprem Court ने हर किसी को, इतने सारे लोग थे जिन्होंने अपना इंटरवेंशन फाइल किया और ऑब्जेक्शंस भी रेज हुआ, तो जजेस ने सारा कुछ कंसिडर किया, जिसका भी जो ओपिनियन था, जिसका फेवर में था, जिसका अगेंस्ट में था, एवरीथिंग वाज कंसिडर्ड। और इनफैक्ट अगर कोई जजमेंट पढ़ेगा, काफ़ी बड़ा जजमेंट है ये, साढ़े चार सौ पेजेस का जजमेंट है, उसमें उन्होंने पूरा हिस्ट्री इसका दिया है कि पहले कैसे होता था, लेडीज़ जाया करती थी और पहले क्या रीजंस होते थे इस तरीके के बैन के, और अब ऐसा क्यों नहीं होना चाहिए।
हाँ, मैं मैं कविता आपसे समझना चाहता हूँ कि जिस दिन ये वर्डिक्ट आती है उसके तीन चार दिनों के बीच में Kerala में जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, खासकर जो अभी अपोज कर रही हैं इस पूरे फैसले को, और वहाँ महिलाओं के जाने पर न केवल उनका विरोध कर रही हैं बल्कि वायलेंटली, I mean हिंसक ढंग से उन्हें रोक रही हैं। पत्रकार महिला जो पत्रकार वहाँ रिपोर्ट कर रही थी उनको भी मारा पीटा गया, कुछ एक को काफ़ी चोटें आई हैं।
आ, हम ये आपसे समझना चाहते हैं कि जो सपोर्ट कर रहे थे ऑल ऑफ सडन क्यों बदल गए, पहली बात। दूसरी बात कि हमने देखा कि वहाँ RSS BJP का एक बहुत महत्वपूर्ण मुखपत्र है RSS का संभवतः जन्मभूमि, उसने सपोर्ट में एडिटोरियल लिखा, आर्टिकल एडिटोरियल अगर संपादकीय अग्रलेख लिखे, फिर ऐसा क्या आया है कि अचानक सब कुछ बदल गया?
नहीं, मुझे लगता है कि अभी उनको जो मैं नाम लेकर के कहूँगी कि जहाँ तक भाजपा की बात है, कांग्रेस वहाँ मेन ऑपोजिशन पार्टी है, भाजपा Kerala में इनरोड्स बनाना चाहती है और उनको लग रहा है कि इस समय अगर हम ये कहते हैं कि ये सब सीपीएम एक लेफ्ट रूल गवर्नमेंट है, एक लेफ्ट गवर्नमेंट है और वो हिंदू धर्म के खिलाफ हैं, ये कह करके अगर हम अभी घुस जाएं Kerala में और एक बड़े हिस्से को गुमराह कर दें तो ये हमारे लिए BJP के लिए इमर्ज करने का एक रास्ता है Kerala में। इसीलिए Kerala में BJP इसको कर रही है, इसमें ये छिपा हुआ नहीं है। मैं ये भी आपसे कहना चाहती हूँ कि देखिए Suprem Court का जो वर्डिक्ट है, आप भी बताएंगी ज़रूर, कि उसमें मुझ मेरे नज़र में जो Suprem Court का वर्डिक्ट ट्रिपल तलाक में था, लगभग वही वर्डिक्ट आपका सबरीमाला में है, जिसमें कहा जा रहा है कि जो भी कोई धार्मिक अगर प्रैक्टिस होगी वो किसी महिला के संवैधानिक अधिकार, उसकी बराबरी को का हनन नहीं करने दिया जा सकता धर्म के नाम पर। तो अगर BJP ट्रिपल तलाक वर्डिक्ट को welcome कर रही है, वो कह रही है यहाँ तक कि भाई प्रधानमंत्री खुद उसका श्रेय अपने माथे पे लेना चाहते हैं कि वो मुस्लिम महिलाओं के पिटिशन के चलते नहीं, वो तो मेरे चलते हो गया, ठीक है। अब आप वो कर रहे हैं, उसी समय आप सबरीमाला पे एकदम ही दूसरा पोजीशन, वहाँ आप कह रहे हैं धर्म और धार्मिक प्रैक्टिस और सारी चीज़ें, ठीक है। मुझे लगता है कि जो चीज़ें याद दिला रहे हो, और आपने सही कहा इस समय कि जो किसी भी ह्यूमन बीइंग के एंट्री पर किसी भी जगह में, चाहे वो प्लेस कोई भी हो, चाहे वो मंदिर हो, चाहे कोई दूसरा पब्लिक प्लेस हो, उसकी एंट्री पर जाति या, या जेंडर के नाम पर, दलित होने की वजह से या महिला होने की वजह से अगर वहाँ प्यूरिफिकेशन करना कर रहे हैं आप, तो वो तो एक बहुत भयानक ह्यूमन राइट्स वायलेशन है। एक और मैं इसमें जोड़ूं कि एक डेवोटी ने, जो रिव्यू पिटिशंस फाइल हुए उसमें एक महिला डेवोटी ने, जो कि माँ है एक तेरह चौदह साल की बच्ची की, उसने रिव्यू पिटिशन के खिलाफ एक पिटिशन फाइल किया है Suprem Court में, कहते हुए कि मैं Ayyappa की भक्त हूँ, लेकिन मैं कह रही हूँ कि जो लोग जो तर्क दे रहे हैं इस प्रैक्टिस के बारे में, वो कह रहे हैं कि Ayyappa भगवान की जो वो है सेलिबेसी है, वो जो किसी महिला के साथ संबंध नहीं रखते हैं, वो टूट जाएगा अगर उनकी नज़र के सामने भी कोई बच्ची या ब्रह्मचर्य टूट जाएगा अगर कोई महिला या बच्ची उसके उनके सामने पड़ जाएगी दस या पचास साल के बीच में।
ब्रह्मचर्य टूट जाएगा।
तो उसके उसमें उन्होंने कहा है कि ये तर्क ही अपने आप में न सिर्फ बच्चियों के खिलाफ है, महिलाओं के खिलाफ है, बल्कि ये Ayyappa भगवान के खिलाफ भी है। उन्होंने कहा है, वो Ayyappa भक्त हैं, उन्होंने कहा है कि उससे तो आप कह रहे हैं कि भगवान की नज़र, नज़र के सामने कोई छोटी बच्ची पड़ जाए, महिला पड़ जाए, तो उनका ब्रह्मचर्य भंग हो जाएगा। आप क्या कह रहे हैं? आप तो गाली दे रहे हैं अपने भगवान को, ये ऐसा ऐसा कह करके। आप सोचिए कि Ayyappa की जगह पर अगर हम किसी पुरुष के बारे में इसको कह दें और उन्होंने ये कहा कि इससे आप इस तर्क को मजबूत कर रहे हैं जिसका महिलाओं के रियल लाइफ पर, बच्चियों के रियल लाइफ पर भी असर पड़ता है, क्योंकि आप बच्चियों को सिखा रहे हैं, महिलाओं को सिखा रहे हैं कि आप तो सिर्फ सेक्स ऑब्जेक्ट हैं, आप किसी भी पुरुष के नज़र के सामने पड़ जाएं, यहाँ तक कि भगवान के सामने पड़ जाएं, तो वो आपको माने कुछ भी कर सकते हैं और वो आप, आप उसके लिए दोषी हो।
लेकिन कविता, आप महिलाओं के आंदोलनों में आपकी सक्रिय हिस्सेदारी है। आ, मैं ये समझना चाहता हूँ कि आखिर जो निज़ाम आज का है, जो कहता है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, जो निज़ाम है जो तीन तलाक पर एक फैसला करता है और बताता है कि ये Women लिब I mean महिला मुक्ति के हिसाब से, मुस्लिम महिला महिलाओं की मुक्ति के हिसाब से बहुत बड़ा काम है, लेकिन वो आ, उसी की पार्टी अगर इस तरह का स्टैंड ले रही है, उससे भी जुड़ा एक पहलू ये है कि इर्रेशनैलिटी, I mean बिल्कुल विवेकहीनता इसमें शामिल है। फिर भी अगर समाज में एक बड़ा तबका इस तरह के आंदोलन, आंदोलन हम विद इन the court कह रहे हैं, मतलब जो प्रोटेस्ट हो रहा है हिंसक ढंग से हो रहा है, अगर उसको सपोर्ट कर रहा है, और केरल जैसे सूबे में, जिस सूबे को माना जाता है कि एक तरक्की पसंद सूबा रहा है, और वहाँ पर कांग्रेस जैसी पार्टी जिसके बारे में ये भी कहा जाता रहा है कि केरल की कांग्रेस उत्तर प्रदेश बिहार की कांग्रेस से अलग है, काफ़ी हद तक प्रगतिशील है विचारों से, आखिर ये जो एक नया राजनीतिक परिघटना वहाँ दर्ज हो रही है, इसको आप कैसे देखती हैं और क्या आपको लगता है, क्योंकि आप अखबार भी पढ़ती हैं साउथ के भी, कि क्या अखबारों में इस पूरी बहस को समेटा जा रहा है या मीडिया में?
वहाँ के मीडिया में तो समेटा जा रहा है, लेकिन मैं मीड-, मैं दो बातें यहाँ कहना चाहूँगी आपके रिस्पॉन्स में। एक तो ये कि देखिए, कांग्रेस पार्टी का मेरी नज़र में तो केरल का कांग्रेस बल्कि वहाँ बहुत राइट विंग रहा है, केरल का कांग्रेस कोई प्रगतिशील रहा है ये मेरी नज़र में तो नहीं है। मैं मानती हूँ कि वहाँ पर एक तरह से एंटी लेफ्ट और काफ़ी राइट, राइट विंग के माने Kerala का राइट विंग स्पेस तो कांग्रेस ऑक्यूपाई की है, इसी हाँ 57 से लेके अब तक, इसीलिए वो कोई वहाँ प्रगतिशील है ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं है, और इसीलिए वो अभी ये पोजीशन ले रहे हैं।
57 से लेके।
देखिए, एकदम ही राजनीतिक प्लॉट और प्लान के तहत ये ले रहे हैं ये पोजीशंस। लेकिन एक और चीज़ मैं, मैं कहूँ कि मीडिया में, मीडिया देखते हुए मैं कहना चाहूँगी, मैं वर्षों से जब मैं भी कुछ चैनलों में जाती थी, आजकल नहीं जाती, तो अर्नब गोस्वामी जिस चैनल को चलाते थे, आज रिपब्लिक है, पहले टाइम्स न्यू टाइम्स now में भी मैं जाती रही हूँ, वहाँ पर एक पैन, उनके बड़े प्रिय पैनलिस्ट थे राहुल ईश्वर, जिनको वो बड़ा एक्सपर्ट कह करके और आ, हाँ वो पदाधिकारी हैं और वो वहाँ पे जो माने मंदिर है उससे जुड़े हुए हैं, उसी परिवार से जुड़े हुए हैं जो मंदिर चलाता है।
Ayyappa धर्म सेना के वो कुछ पदाधिकारी हैं।
लेकिन हम कह रहे हैं कि वो तो उन, उनके बड़े एक्सपर्ट थे, अभी वो वहाँ हिंसक सेना को लीड कर रहे हैं, पिटाई कर रहे हैं वहाँ पत्रकारों की, और इन सब की बोलती बंद है उस पर, ठीक है। उल्टा जो है वहाँ मैंने रिपब्लिक का देखा, रिपब्लिक का एडिटोरियल लाइन ये कह रहा है कि केरल की सरकार जो है वो लागू नहीं कर रही है वर्डिक्ट को। मैं मानती हूँ, और मैं खुद जो है वो सीपीएम की का क्रिटिक भी रही हूँ, दूसरी पार्टी से हूँ, लेकिन मैं मानती हूँ कि केरल की जो मौजूदा सरकार है, क्या देश में कोई दूसरी सरकार होती ऐसी जिसने ऐसा पोजीशन लिया होता कि नहीं हम Suprem Court के और संविधान को मानेंगे और पद्मावत के केस में किसी किसी ने नहीं किया। ये अकेले इस समय केरल की सरकार है जिसने एक संविधान पसंद महिलाओं के आ, महिलाओं के कोर्ट के वर्डिक्ट और महिलाओं के अधिकार बराबरी के पक्ष में वहाँ पे पॉपुलर भाषण दे रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं, एक काम कर रहे हैं जो किसी चीफ मिनिस्टर को करना चाहिए।
या कोर्ट के वर्डिक्ट के पक्ष में।
मैं तो मानती हूँ कर रहे हैं। और इसमें वो जो है आप अपना मैंने मीडिया एक रिपब्लिक चैनल जो है वो अपना it's training its guns on the same government जो कि इम्प्लीमेंट कर रही है इसको।
जिगी जीगीश, एक मीडिया का प्रश्न चूंकि कविता ने सामने लाया है और बहुत महत्वपूर्ण है, हम बिल्कुल संक्षेप में, क्योंकि हम एक और प्रश्न आपसे जरूर पूछेंगे कि आखिर नॉर्थ इंडिया में या सो कॉल्ड नेशनल मीडिया में जो रिपोर्ट किया जा रहा है सबरीमाला को, इस पूरे विवाद को, और जो साउथ में यानी के खासकर केरल में जो कवर किया जा रहा है, दोनों में क्या बुनियादी फ़र्क आप पाते हैं? क्या आपको लगता है कि जिस तरह ये कह रही हैं कि ग्लोरीफाई किया जाना उन लोगों का जो स्वयं वहाँ हिंसक ढंग से लोगों को रोक रहे हैं, पत्रकारों पर हमले कराने वाली भीड़ को जो समर्थन दे रहे हैं, वो लोग यहाँ मीडिया में एक्सपर्ट के रूप में बुलाए जाते हैं, लेकिन वहाँ क्या स्थिति है और दोनों में क्या फ़र्क है?
सर एक एक तो ये हो रहा है कि जो फोकस जो है, फोकस जैसे कॉमरेड कविता ने बताया कि फोकस जो ये फैशिस्ट वायलेंट थग्स जो अटैक कर रहे हैं उनसे थोड़ा फोकस शिफ्ट करके एडमिनिस्ट्रेटिव लैप्सेस और पुलिस इस पर कराने के लिए एक there is an overall strategy जो is going on. तो अगर Kerala पे आप देखेंगे तो there is not even a media channel और newspaper other than the RSS run newspapers, not even a media channel or newspaper is spared by these goons. जैसे रिपब्लिक का पूजा को भी अटैक आ गया, her car was completely broken, Mausami of Aaj Tak, Sneha of NDTV, Kajal of Times Now. I mean जो जब फैशिस्ट अटैक्स होते हैं तो Women's पहला टारगेट होता है कि वही जो हेडबैंड लगा के अपना मूव कवर करके सबरीमाला का आसपास में भी हमने ऐसे लोगों को देखा।
लेकिन कई संगठनों ने तो ये भी सवाल उठा दिया कि मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस खासकर नॉर्थ के महिला पत्रकारों को क्यों भेज रहे हैं,
वो गलत है क्योंकि एक तो एक तो द बेस्ट पॉलिटिकल करस्पॉन्डेंट्स आप देखेंगे इंडिया में, दिल्ली में और स्टेट सेंटर्स पर भी best political correspondents almost all of them are women. तो इट्स नेचुरल है कि उनको भेज दिया जाए कि, कि क्या इश्यू है वो देखने के लिए।
और चूंकि महिलाओं से जुड़ा भी इशू था शायद इसलिए भी संपादकों ने सोचा होगा।
हाँ एक तो वो, सेकंड ये भी नहीं कि बस महिलाओं को अटैक किया है, हाँ? अजित एशियानेट का वो एक जाने माने रिपोर्टर है अजित, उनको अटैक किया गया है। कमलेश वो भी एशियानेट से है, उनको भी अटैक किया गया है। रिपोर्टर चैनल का मेल करस्पॉन्डेंट्स को भी अटैक किया है, बाकी न्यूज़पेपर्स का भी।
लेकिन ये क्या वजह है कि जब नॉर्थ में या दूसरी पार्टियों द्वारा या दूसरे राज्य सरकारों में कहीं कोई अगर पत्रकारों पर हल्का फुल्का भी कुछ हो जाता है तो एक बहुत बड़ा इशू बन जाता है, लेकिन ये इशू न तो एडिटर्स गिल्ड के लिए, न तो I mean बड़े संपादकों के लिए, न तो उन मीडिया हाउसेस के लिए बड़ा इशू बना है जिनके लोग पीटे गए हैं या जिन पर हमला हुआ है। वाई?
नहीं सर, ये एक तो यह यूनियनाइजेशन का इशू भी है। जर्नलिस्ट के बीच में कोई कलेक्टिविटी नहीं है, कोई यूनियन स्ट्रांग नहीं है। जैसे हमारा Delhi Union of Journalist have issued a very strong statement against ये जो जितने भी महिलाओं के खिलाफ अटैक हो गया है, जितने भी जर्नलिस्ट के खिलाफ अटैक हो गया है, हमने किया है। मगर आप ये भी देखना चाहिए कि जो जो the present government Narendra Modi, Amit Shah and government, वो इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेस के खिलाफ है। तो अगर ये बेसिक क्वेश्चन जब BJP और RSS लीडर से पूछेंगे कि आपके स्टैंड तो अलग था, वाई अभी आपने क्यों स्टैंड चेंज किया, तो, तो नेचुरली
भक्ति भक्ति मैं, मैं आऊँगा। भक्ति, हम ये एक बिल्कुल अंत में चलते चलते हमारे पास समय बिल्कुल ख़त्म हो रहा है। आप आप तीनों से मैं एक छोटा सा सवाल पूछ रहा हूँ और छोटा सा जवाब कि इसी बीच में आप देखते हैं कि विजयादशमी से पहले एक दिन पहले, उसको आमतौर पे भी विजयादशमी स्पीच कही जाती है, RSS चीफ ने एक सवाल उठाया है और मांग की है, अपील की है सरकार से रदर कि एक एक्ट बनाकर, कानून बनाकर बाकायदा अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण तत्काल शुरू कर देना चाहिए, जनता अब और नहीं इसको इंतज़ार करेगी। ये जो मसला उठा है खासकर इस वक्त जबकि चुनाव अब लोकसभा का हम जानते हैं कुछ ही महीने रह गया है, आप इसको कैसे देखती हैं? खासकर चूंकि आप वकील हैं, कोर्ट में 29 अक्टूबर से सुनवाई हो रही है नियमित इसकी, कैसे देखती हैं आप इसको?
जी, अब कोई पॉलिटिकल कलर दे रहा है, अब इस टाइम तो जो कुछ भी होगा वो राजनीतिक रूप से होगा। वो चुनावों को मद्देनज़र देख के और हर किसी को BJP को अपना पॉलिटिकल माइलेज लेना है, कल को कांग्रेस की तरफ से कोई स्टेटमेंट आता है उनको अपना वो लेना है, तो इसमें मैं क्या बोलूँ?
आप कविता इसको कैसे देखती हैं? बिल्कुल
नहीं, ये तो जाहिर सी बात है कि देखिए हमारे देश में जो संवैधानिक प्रक्रिया है उसकी धज्जियां उड़ाते हुए मस्जिद गिराई गई, ठीक है, मस्जिद गिराने वाले वाले लोग जो हैं वो आज सत्ता में बैठे हैं और उनसे कहा जा रहा है, मतलब जिन्होंने मस्जिद ढहाई उन्हीं से कहा जा रहा है, उन्हीं से वही लोग खुद अब तय कर रहे हैं कि अब कानून बना करके वहाँ मंदिर खड़ा करेंगे और Suprem Court, माफ़ करिएगा भाषा के लिए, जाएं भाड़ में। ये उनका पोजीशन है कि Suprem Court जाए भाड़ में। वो Sabarimala पर भी वही पोजीशन दिख रहा है, अयोध्या पर भी वही पोजीशन दिख रहा है।
Suprem Court को चैलेंज कर रहे हैं एक तरह से तो।
हाँ, और दबाव डाल रहे हैं वो court पे भी।
This is very unfortunate, ये एक बहुत निंदा की बात है।
और
लेकिन जीगीश, क्या आपको नहीं लगता है कि Suprem Court को इस मामले में स्वयं भी संज्ञान लेना चाहिए था?
Suprem Court अपना पोजीशन क्लियर कर चुके हैं, तो अभी एक जो लीगल फॉर्मेलिटी है रिव्यू पिटिशंस का, वो अपने टाइम पे जो, जो सेम बेंच ही कंसिडर करेंगे। मगर ये इश्यू आप देख लीजिए, ये जो सोशो इकोनॉमिक सिचुएशन अभी जो Kerala का भी और जो देश का भी ये है, Kerala में एक we had to face a very bad flood, उसके बाद हमारा कृषि और ये जो बाकी स्मॉल इंडस्ट्री, ये सब एक प्रॉब्लम है। तो इस टाइम पे जो इनसिक्योरिटी जो है उस पर RSS और संघ परिवार ने एक they are trying to get maximum out of this. वही हो रहा है दिल्ली में भी और देश के बाकी जगहों में भी। अभी मजदूर किसान सब संघर्ष कर रहे हैं मीन सड़क पर, तो वो बोल रहे हैं राम मंदिर का निर्माण करो और एक्ट लेके आ जाओ। जीएसटी फेल हो गया, अपना ये डिमोनेटाइजेशन फेल हो गया, फॉरेन पॉलिसी फेल हो गया, इंडस्ट्रीज और एग्रीकल्चर सबसे मोस्ट टेरिबल सिचुएशन पे है। तो नेचुरली यही है कि ये जो जो फैशिस्ट फोर्सेस है तो आप कुछ और बात करेंगे, राम मंदिर का बात करेंगे, सबरीमाला का बात करेंगे, ट्रिपल तलाक का बात करेंगे कि अपने जो इनसिक्योरिटी है उसको मैक्सिमम क्या बोलते हैं वो उनका अपना पावर के लिए वो यूज़ करता है, यही हो रहा है।
बिल्कुल ठीक।
आ, मैं समझता हूँ कि जीगीश ने जो अंत में ये सवाल उठाया है कि Kerala में जो बाढ़ अभी हाल में आई थी पिछले दिनों और उसमें काफ़ी लोगों की जान गई, काफ़ी जान माल का नुकसान हुआ, दोनों तरह से नुकसान हुआ, लेकिन उस दौर में देखा गया कि Kerala ने, Kerala की आवाम ने एक अजीब तरह की बेमिसाल पुख्ता एकता जिस तरह से दिखाई थी, पूरा समाज मानो एकजुट था, लेकिन उस महान एकजुटता को जो Kerala की विरासत, Kerala के इतिहास, Kerala की महान सभ्यता, उससे जुड़ी एकता दिखाई दी थी, उसको, उस एकता को ऐसा लगता है कि सबरीमाला का यह विवाद जैसे लगता है कि उसको ध्वस्त करने पर आमादा है। और ये मुझे लगता है कि उस सूबे के लिए जो देश का मानव विकास सूचकांक में भी सर्वोच्च स्थान रखने वाला सूबा है, उसके लिए दुर्भाग्यजनक है। और यह दुर्भाग्य कहीं ना कहीं उसकी छाया हमारे मीडिया में भी दिखाई दे रही है। जब मीडिया, खासकर नॉर्थ इंडिया का मीडिया, खासकर जिसको नेशनल मीडिया कहा जाता है, वो इस तरह के इश्यूज़ पर जो तथ्यों के साथ उसको आना चाहिए था, उससे ज़्यादा भावनाओं में से जुड़ी जो चीज़ें हैं उनको रिपोर्ट करने में ज़्यादा अपना वक्त ज़ाया कर रहा है। उसके लोग पीटे जा रहे हैं, पत्रकारों पर हमले हो रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद जो ऐतिहासिक तथ्य हैं उनको लाने के बजाय सिर्फ नेताओं के बयानों पर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। जो लोग हिंसक ढंग से लोगों को रोकने की कोशिश कर रहे हैं उनके, उनके पक्ष में भी माहौल बनाता नज़र आ रहा है, खासकर हिंदी का एक बड़ा सेक्शन मीडिया का। ये काफ़ी दुर्भाग्यजनक है। इन्हीं शब्दों के साथ आप तीनों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।